स्वागत है स्टूडेंट, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है कि the velocity of a body depends on time according to the equation v equal to t square by ten plus twenty. The body is undergoing uniform acceleration, uniform retardation, non-uniform acceleration और zero acceleration. देखिए क्वेश्चन पहले समझते हैं, उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। वेलोसिटी जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है t square by ten plus twenty, ठीक है। ये वेलोसिटी दिया है। देखो इस इक्वेशन से कुछ ज़्यादा कुछ डिसाइड नहीं हो पाएगा बिकॉज क्वेश्चन में आप देखेंगे तो ऑप्शंस देखिए एक्सेलरेशन और retardation का बात हुआ है, तो इस इक्वेशन से तो डिसाइड नहीं हो पाएगा क्योंकि ये वेलोसिटी का इक्वेशन है, ठीक है। तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा कि इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, dv by dt मतलब क्या होता है acceleration, वेलोसिटी का change with respect to time को बोलते हैं acceleration इज इक्वल टू, देखिए वन बाई टेन का कुछ भी नहीं करना है, वन बाई टेन एक कांस्टेंट टर्म है, टी स्क्वायर यहाँ पर है और इस टी स्क्वायर को आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो कहीं पर भी अगर आ, ऐसे रहे एक्स स्क्वायर रहे तो इसका डिफ्रेंशिएशन होता है टू एक्स, उसी तरह से कहीं पर एक्स क्यूब रहे तो उसका डिफ्रेंशिएशन होता है थ्री एक्स स्क्वायर, कहीं पर टी स्क्वायर है तो उसका डिफ्रेंशिएशन होता है टू टी, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे वन बाई टेन था तो उसको तो कुछ नहीं करेंगे, लेकिन टी स्क्वायर को लिख देंगे two t plus twenty constant है तो उसका डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि उसके साथ टी नहीं है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि d v by d t का मतलब होता है acceleration, और ये आ गया है टू टी बाई टेन, ये टू से टेन कट जाएगा पाँच बार में, तो मेरा जो acceleration है वो यहाँ पर आ रहा है टी बाई फाइव। अब ध्यान दीजिए कि जैसे मान लीजिए टाइम अगर ज़ीरो है, यहाँ पर टी का मतलब टाइम है, तो अगर आप टाइम का वैल्यू यहाँ ज़ीरो रखते हैं तो आपका acceleration भी तो ज़ीरो होगा। लेकिन अगर आप इस जगह पर टाइम का वैल्यू टू रख देते हैं तो acceleration टू बाई फाइव हो जाएगा। उसी तरह से अगर आप वहाँ टाइम का वैल्यू थ्री रख देते हैं तो acceleration थ्री बाई फाइव हो जाएगा। तो ये आपका acceleration इस तरह से देखिए चेंज होता चला जा रहा है, ठीक है। acceleration क्या होता चला रहा है, बदल रहा है। ज़ीरो सेकेंड पे ज़ीरो है, टू सेकेंड पे टू बाई फाइव है, थ्री सेकेंड पे थ्री बाई फाइव है। तो क्या acceleration कांस्टेंट है? नहीं, मेरा टाइम जैसे जैसे चेंज होगा मेरा acceleration भी चेंज होगा। तो uniform acceleration नहीं होगा, ना ही uniform retardation होगा, ना ही zero acceleration होगा। ये केस होगा non-uniform acceleration का, क्योंकि acceleration is equal to t by five है और टाइम के साथ मेरा acceleration चेंज करेगा, जिसको बोलते हैं नॉन यूनिफॉर्म। तो non uniform acceleration, I hope आप ये समझ गए होंगे। Thank you so much for watching.